नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का यूट्यूब चैनल AsclepiusAyurveda में। दोस्तों, आज के सेशन में हम चर्चा करेंगे शरीफा, Custard_apple के नाम से जाने जाने वाला ये फल शरीफा के बारे में हम जानकारी लेंगे। इस वीडियो में आप जानेंगे शरीफा क्या है, शरीफा में पाए जाने वाले पोषक तत्वों के बारे में जानेंगे, इसकी पत्तियां एवं फल कौन-कौन से रोगों में लाभकारी हैं, इन सारी बातों की चर्चा आज इस सेशन के माध्यम से हम आपके सामने में लाएंगे। तो दोस्तों, वीडियो को स्टार्ट करते हैं और सबसे पहले हम बात करेंगे शरीफा क्या है। शरीफा या Sitafal के नाम का ये फल काफ़ी स्वादिष्ट एवं सेहतमंद होता है। ये सितंबर अक्टूबर के समय में मिलता है तथा इसकी ऊपरी त्वचा उभार के साथ-साथ खुरदरा होती है और अंदर सफ़ेद गुदादार और दानेदार होता है। इसके बीज काले रंग के होते हैं। हमारे स्वास्थ्य के लिए बहुत ही ज़बरदस्त औषधि है जो कि हमारे पाचन, बालों, त्वचा इत्यादि में काफ़ी कारगर होती है। यदि हम शरीफा के पोषक तत्वों के बारे में बात करें तो इसमें विटामिन सी पाया जाता है, जिससे हमारे शरीर की रोग प्रतिरोधक क्षमता सही रहती है। इसमें विटामिन ए पाया जाता है जो हमारे बालों, त्वचा एवं आँखों के लिए बहुत ही फ़ायदेमंद होता है। इसमें पोटेशियम, मैग्नीशियम, फाइबर इत्यादि पाए जाते हैं, जिससे हमारे शरीर को ताकत एवं हमारा पाचन क्रिया सही रहता है तथा शुगर लेवल भी नियंत्रित रहता है। अब हम बात करेंगे शरीफा की पत्तियां एवं फलों से होने वाले लाभ। इसके पत्ते एवं फल हृदय रोग, मधुमेह, त्वचा एवं बालों के लिए बहुत ही फ़ायदेमंद होते हैं। शरीफा की पत्तियों को पानी में उबालकर पीने से डायबिटीज़ रोगियों के लिए काफ़ी अच्छा रिजल्ट मिलता है। इसकी पत्तियों को त्वचा पर लगाने से भी लाभ प्राप्त होता है। Sitafal में मैग्नीशियम और पोटेशियम होता है, जो हमारे शरीर को ताकत के अलावा हमारे हृदय की मांसपेशियों को भी लाभ प्रदान करता है। इसकी पत्तियां एवं फल हमारे शरीर को काफ़ी ऊर्जावान और शक्तिशाली बनाने में कारगर हैं। दोस्तों, इस सेशन के माध्यम से हमने जाना कि शरीफा क्या है, शरीफा में पाए जाने वाले कौन-कौन से पोषक तत्व हैं और उनसे क्या लाभ हैं, इसकी पत्तियां एवं फल कौन-कौन से रोगों में लाभदायक है, ये सारी बातें हम इस वीडियो के माध्यम से जानें। दोस्तों, आप में से जो भी नए हैं उनसे प्लीज़ रिक्वेस्ट है कि इस चैनल को प्लीज़ लाइक करें, सब्सक्राइब करें और शेयर करना ना भूलें। तो आई होप दोस्तों आपको ये जानकारी अच्छी लगी होगी। दोस्तों, मिलते हैं इसी तरह की नई जानकारी के साथ अगले वीडियो में। धन्यवाद।